हेलो बच्चों, आज हम करेंगे WORKSHEET नंबर 83 फॉर क्लास टेंथ साइंस। 8 फरवरी की ये WORKSHEET है आपकी। जैव प्रक्रम हमारा चैप्टर है जिसकी रिवीजन करेंगे और आज की जो WORKSHEET है इसमें कवर करेंगे हम स्वपोषी पोषण, विषमपोषी पोषण और प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया के बारे में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की WORKSHEET को। जीवों द्वारा पोषण, श्वसन, उत्सर्जन, परिसंचरण, वृद्धि एवं जनन आदि प्रदर्शित किए जाने वाली मूल जैविक क्रियाएँ होती हैं। यानी कि इन क्रियाओं के द्वारा जो है ये जैविक क्रियाएँ हैं जो कि सभी जीवों में होती हैं। सबसे पहले बात करेंगे पोषण की। तो पोषण क्या है? भोजन ग्रहण करना और उससे फिर ऊर्जा और जीवन के लिए अन्य आवश्यक पोषक तत्वों में परिवर्तित करने की प्रक्रिया होती है। अतः पोषण की दो विधियाँ हैं, स्वपोषी पोषण और दूसरी विषमपोषी पोषण। कई बार आपसे इनमें अंतर पूछा जाता है तो हम किस प्रकार लिख सकते हैं? तो जो स्वपोषी पोषण है, कुछ जीव अकार्बनिक स्रोतों से कार्बन डाइऑक्साइड तथा वाटर के रूप में यानी कि जल के रूप में सरल भोज्य पदार्थ प्राप्त करते हैं। तो ये जो कार्बन डाइऑक्साइड, जल और सूर्य के प्रकाश के उपस्थिति में अपना भोजन बनाते हैं वो स्वपोषी पोषण होता है। और ऐसा कौन से करते हैं जीव? हरे पौधे, शैवाल और कुछ जीवाणु हैं जो स्वपोषी पोषण से अपना भोजन ग्रहण करते हैं। विषमपोषी पोषण की बात करते हैं तो जंतु जटिल पदार्थों को सरल पदार्थों में खंडित करते हैं ताकि ये जीव के समाक्षण यानी कि रख रखाव तथा वृद्धि में प्रयुक्त हो सके। और ऐसे कौन से जीव हैं? तो सभी जीव जंतु, मानव और कवक जो हैं वो कौन सा पोषण लेते हैं? विषमपोषी पोषण। आगे बढ़ेंगे तो हमारा प्रकाश संश्लेषण वाली प्रक्रिया, वह प्रक्रिया जिसके अंदर स्वपोषी यानी कि जो स्वपोषण लेने वाले जीव हैं वो क्या करते हैं, सूर्य के प्रकाश, क्लोरोफिल और कार्बन डाइऑक्साइड की उपस्थिति में मिट्टी से जल को प्राप्त करते हुए वो कार्बोहाइड्रेट पे परिवर्तित कर देते हैं। यानी कि प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया में हमें किस किस चीज़ की ज़रूरत होगी, यानी कि जो स्वपोषी हैं उन्हें, तो वो सन से क्या लेंगे, सूर्य का प्रकाश लेंगे और जो मिट्टी है वहाँ से वो जल लेंगे, एच टू ओ लेंगे, और जो एनवायरनमेंट में एयर है वहाँ से वो कार्बन डाइऑक्साइड गैस लेंगे, और जो स्टोमेटा होते हैं पौधों के, उनकी पत्तियों में स्टोमेटा जो होते हैं छोटे-छोटे रंध्र, वहाँ से वो क्लोरोफिल लेंगे और इन सारी चीज़ों की प्रेजेंस में वो अपना भोजन बनाएँगे। भोजन किस रूप में बनेगा? ग्लूकोज यानी कि कार्बोहाइड्रेट के रूप में बनेगा, C six H twelve O six. और इस रिएक्शन में क्या-क्या चीज़ें हमें इस अभिक्रिया में जो उत्पाद मिलेंगे वो होंगे ग्लूकोज, ऑक्सीजन और वाटर। तो ये केमिकल इक्वेशन जो है इसको भी कई बार पूछा जाता है और प्रक्रिया को भी पूछा जाता है। अब प्रकाश संश्लेषण के तीन मुख्य चरण भी कई बार पूछे जा सकते हैं। तो क्लोरोफिल द्वारा प्रकाश ऊर्जा को अवशोषित करना पहला चरण हो गया, फिर प्रकाश ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में रूपांतरित करना तथा जल अणुओं का हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में फिर अपघटन होना, कार्बन डाइऑक्साइड का कार्बोहाइड्रेट जैसे कि ग्लूकोज में अपचयन होना। अब रंध्र की रंध्र जो होते हैं वो क्या होते हैं, रंध्र के बारे में जानें, ठीक है। स्टोमेटा पत्ती की सतह पर जो सूक्ष्म छिद्र होते हैं उन्हें रंध्र कहते हैं। और जो रंध्र हैं वो कौन कौन से कार्य करते हैं, वो प्रकाश संश्लेषण के लिए गैसों का अधिकांश आदान प्रदान इन्हीं छिद्रों के द्वारा होता है। और दूसरा क्या काम करते हैं वो कि वाष्पोत्सर्जन की जो प्रक्रिया है वो भी इनके द्वारा ही होती है, जिसमें वो जल के रूप में रंध्र के द्वारा निकल जाता है, जल वाष्प जो होता है वो निकल जाता है। तो ये है हमारी आज की WORKSHEET. और अब आएंगे प्रश्नों पर। तो स्वपोषी पोषण और विषमपोषी में अंतर बताने हैं, ठीक है। पहला है इसका आंसर, तो स्वपोषी और विषमपोषी पोषण में हम अंतर बता सकते हैं, यहाँ दो दो पॉइंट्स लिखे गए हैं। दूसरा प्रश्न कहता है स्वपोषी पोषण के लिए क्या आवश्यक है, कार्बन डाइऑक्साइड तथा जल, सूर्य का प्रकाश, क्लोरोफिल या उपरोक्त सभी। तो हमें पता है ये सारी चीज़ों की प्रेजेंस में ही ये प्रक्रिया हो पाती है। आगे बढ़ेंगे, प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया के लिए संतुलित रासायनिक समीकरण लिखें। तो रासायनिक समीकरण सिर्फ पूछा गया है, तो हम लिखेंगे कार्बन डाइऑक्साइड और जल जो हैं क्लोरोफिल और सूर्य के प्रकाश के उपस्थिति में ग्लूकोज, ऑक्सीजन और जल बनाते हैं। आप इसमें लिख भी सकते हैं ग्लूकोज, ऑक्सीजन, नीचे ही लिखेंगे ऑक्सीजन हिंदी में, और आगे आप जानते ही हैं कि वो क्या है, जल है। ठीक है बच्चों, आगे बढ़ें। प्रश्न चार, रंध्र क्या है, रंध्र क्या कार्य करता है। रंध्र पति, पत्ती की सतह पर जो सूक्ष्म छिद्र होते हैं उन्हें रंध्र कहते हैं। और रंध्र के मुख्य कार्य क्या क्या हैं, प्रकाश संश्लेषण के लिए गैसों का आदान प्रदान करना इन्हीं छिद्रों से होता है। और वाष्पोत्सर्जन की जो प्रक्रिया है, यानी कि जल, जल का जलवाष्प के रूप में निकलना, वो भी रंध्र के द्वारा ही होता है। प्रश्न पाँच, रंध्र का नामांकित चित्र बनाइए। तो रंध्र के लिए आप चित्र बनाएंगे उसका, इसके अंदर हरित लवक होते हैं, क्लोरोफिल होता है, रंध्र का जो छिद्र है और इसकी कोशिकाएं हैं। और यहाँ पर आप लिख रहे, देख रहे होंगे कि दो स-, यहाँ डायग्राम्स दिए गए हैं, तो एक खुला रंध्र है और दूसरा बंद रंध्र है। तो ये थी आपकी WORKSHEET, आप इसको देखें और अपनी वीडियो, अपनी जो WORKSHEET है उसे कंप्लीट करें। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट WORKSHEET के वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग बच्चों।